हेलो दोस्तों, ऑलवेज वेलकम। अभी तक हम इस पीडीएफ में देख चुके हैं seven fundamental units, two supplementary units, derived units, dimensions, length measurement units, mass. अब पढ़ते हैं मास के बारे में। द्रव्यमान क्या होता है, द्रव्यमान को किस तरह मापा जाता है, उसकी ये इकाई है द्रव्यमान मापने के लिए। एक क्विंटल होता है हंड्रेड के जी किलोग्राम, या इसे टेन स्क्वायर के जी भी लिख सकते हैं। एक मीट्रिक टन होता है टेन क्यूब किलोग्राम। एक एटॉमिक मास यूनिट, जिसे शॉर्ट में ए एम यू और डाल्टन भी कहा जाता है, is equal to one point six six into ten to the power of negative twenty seven kilogram. एक slug is equal to fourteen fifty nine K G. एक pound is equal to zero point four five three seven K G. एक चंद्रशेखर लिमिट होती है दोस्तों एक पॉइंट चार times the mass of sun, एक पॉइंट चार गुना सूर्य के द्रव्यमान के बराबर इतना वजन होता है इसमें, अतः two point eight into ten to the power of thirty kilogram. चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कुछ टाइम मेजरमेंट्स के बारे में। टाइम को किस तरह मापा जाता है, कौन कौन सी यूनिट ज़्यादातर काम में ली जाती है, क्या है ये टर्म्स। एक सोलर डे होता है दोस्तों छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड के बराबर, अर्थात एक सोलर डे में छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड होती हैं। एक साल में तीन सौ पैंसठ सोलर डेज होते हैं। एक लूनर मंथ जिसमें सत्ताईस पॉइंट तीन सोलर डेज होते हैं। ट्रॉपिकल ईयर होती है दोस्तों, it is the year in which total solar eclipse occur, जब पूर्ण ग्रहण दिखाई देता है जिसमें चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बिल्कुल मध्य में आ जाता है तो पूर्ण सूर्य ग्रहण दिखाई देता है, उसे ट्रॉपिकल ईयर कहते हैं दोस्तों। लेपी लीप ईयर जिसमें फरवरी के 29 डेज होते हैं, अतः तीन सौ छियासठ सोलर डेज। अब इससे अगली पीडीएफ या वीडियो में हम जानेंगे प्रीफिक्सेस, जिनको किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, कहाँ और किस नाम से जाना जाता है।
वीडियो अभी भी बहुत लंबा नहीं हुआ है दोस्तों, हम चाहें तो इसमें ही इंक्लूड कर सकते हैं। चलो कर ही लेते हैं। प्रीफिक्सेज मल्टीप्लायर हैं ये फर्स्ट में, सेकंड प्रीफिक्सेज, फिर मल्टीप्लायर, फिर प्रीफिक्सेज। फर्स्ट कॉलम में देखते हैं दस की पावर एक या दस को क्या कहते हैं, डेका प्रीफिक्स। टेन स्क्वायर जिसको हेक्टो एच, इसके जो ब्रैकेट में है शॉर्ट फॉर्म के रूप में इन्हें प्रदर्शित किया जा सकता है। दस की पावर तीन किलो, दस की पावर छः मेगा, दस की पावर नौ गीगा, दस की पावर बारह टेरा, दस की पावर पंद्रह पेटा, दस की पावर एटीन एक्चा जिसे ई से प्रदर्शित किया जाता है, दस की पावर इक्कीस जेटा और दस की पावर चौबीस को योटा वाई। अब लेते हैं नेगेटिव प्रीफिक्सेज को। दस की पावर माइनस एक हो उसे डेसी स्मॉल डी से प्रदर्शित किया जाता है। दस की पावर माइनस दो सेंटी, इस प्रकार माइनस तीन, माइनस छः, माइनस नौ, तीन तीन के अंतर में चलती जा रही हैं दोस्तों ये। माइनस बारह, माइनस पंद्रह, माइनस अट्ठारह, माइनस इक्कीस, माइनस चौबीस। अतः deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto, zepto, yocto, इन्हें स्मॉल लेटर से प्रदर्शित किया जाता है। अर्थात इन्हें कहीं बोला जाएगा जैसे कि मेगाबाइट बोला जाता है तो उसका मतलब है बाइट है दस की पावर छः। इसी तरह ये नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रीफिक्सेज, प्रीफिक्सेज यूज़ किए जाते हैं। अब इससे अगली वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल्स, जो कि स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का पार्ट है। वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ग्रुप डिस्क्रिप सॉरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में अपडेट डालते रहते हैं, आप वीडियो डिस्क्रिप्शन चेक करें, जो भी नई अपडेट होगी उसमें डालते रहेंगे। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो इसका लाभ उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।